हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी टेस्ट कब और कितने दिन बाद करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पीरियड ना आने या फिर देरी होने पर मन में यही सवाल आता है कि कहीं मैं प्रेग्नेंट तो नहीं हूँ। ऐसे में होम प्रेगनेंसी किट खरीदकर तुरंत टेस्ट करने का इच्छा होती है, लेकिन अगर आप ठीक तरह से प्रेगनेंसी टेस्ट नहीं करती हैं तो प्रेगनेंसी टेस्ट करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। प्रेगनेंसी टेस्ट का रिजल्ट तब ज़्यादा सही आता है जब उसे सही टाइम पर किया जाता है, क्योंकि कई बार गलत टाइम और गलत तरीके से टेस्ट करने पर आपका रिजल्ट गलत आ सकता है। प्रेगनेंसी का पता लगाने के लिए वैसे तो कई तरीके हैं, लेकिन उनके सही रिजल्ट कब रहेंगे इसके बारे में भी जानकारी होना ज़रूरी है। इसलिए यह पता होना चाहिए कि प्रेगनेंसी टेस्ट आखिर कब और सेक्स के कितने दिन बाद किया जाए। वैसे तो पीरियड नहीं आना प्रेगनेंसी का पहला लक्षण माना जाता है, पर ऐसा नहीं है, इसके अलावा कई और वजह भी हो सकती हैं। तो अब बात आती है कि period miss hone ke kitne din baad pregnancy test kare। तो प्रेगनेंसी का पता तभी लगाया जाता है जब आपके ब्लड में एचसीजी हार्मोन का डिस्चार्ज होने लगे। ज़्यादातर महिलाओं में इस प्रोसेस को पूरा होने में छः से सात दिन लग जाते हैं, लेकिन अगर आपका पीरियड साइकिल सही नहीं है तो आपको हफ्ते दस दिन रुकना चाहिए। वैसे सही रिजल्ट के लिए period miss hone ke छः से सात दिन बाद टेस्ट करना चाहिए। तो अब बात करते हैं कि प्रेगनेंसी टेस्ट कैसे काम करता है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रेग्नेंट होने के लिए सिर्फ एक स्पर्म को ही एक तक पहुंचाना होता है। ऐसे में अगर सेफ सेक्स करने के बाद भी period miss हो जाए तो प्रेगनेंसी टेस्ट करना तो बनता है। तो प्रेगनेंसी टेस्ट किट क्या करती है कि आपके यूरिन में एचसीजी नामक हार्मोन की जांच करती है और प्रेग्नेंट होने पर ही यूरिन में एचसीजी हार्मोन आता है। यह हार्मोन फर्टिलाइज एग के गर्भाशय के बाहर या यूटेराइन लाइनिंग से जुड़ने पर बनता है। अगर आपके period miss हो गए हैं या आपको पीरियड में होने वाली ऐंठन महसूस हो रही है तो ऐसे में आपको टेस्ट कर लेना चाहिए। प्रेगनेंसी हार्मोन एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन ज़्यादा बनने की वजह से ब्रेस्ट को छूने पर दर्द फील हो सकता है। यदि ऐसा कुछ फील हो रहा है तो बेहतर होगा कि आप एक बार प्रेगनेंसी टेस्ट कर लें। अगर ऐंठन और ब्रेस्ट में दर्द के साथ आपको मतली, किसी स्पेशल फूड से एलर्जी, थकान, बार बार पेशाब आ रही है तो इसका मतलब है कि आप प्रेग्नेंट हो सकती हैं और टाइम बीतने के साथ यह लक्षण बढ़ सकते हैं। इसलिए अगर आपको अपने बॉडी में इस तरह के बदलाव दिख रहे हैं तो एक बार आपको प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेना चाहिए। तो चलिए जानते हैं कि प्रेगनेंसी टेस्ट कब करना चाहिए। टेस्ट करने के लिए सुबह के पहले यूरिन का यूज़ करना चाहिए। इसके साथ ही अगर आप टेस्ट किट का यूज़ कर रही हैं तो उस पर लिखे निर्देशों का सही से पालन करें। यदि आप टेस्ट किट पर दिए गए निर्देशों का सही तरह से पालन नहीं करती हैं तो आपका रिजल्ट गलत आ सकता है, जो कि बिल्कुल सही नहीं है। तो इसलिए टेस्ट करते टाइम किट पर बताई गई सभी बातों पर ध्यान देना ज़रूरी है। तो अगर आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम प्रेगनेंसी से जुड़े हुए वीडियोस को लाते रहते हैं।